अक्टोबर सेवन्थ, साथ अक्टोबर से इस्राइल और हमास की लड़ाई चलु है लड़ाई में काफी लोग अभी तक मर चुके है पुरे दुनिया में इसका टेंशन है वोल्ड वार में इसका कनवर्शन होंगा की नहीं होंगा पता नहीं है और ऐसे इसमें जो न्यूज आ रही है वो तो ऐसे की इसराइल में पलेस्टिनीन में मतलब काफी सारी mental health issues आ रहा है बहुत सारे वो तो वहाँ आना साभाविक है जहां जंग चल रहा है वहाँ तो साभाविक है अगर हमारे देश में भी उसका असर दिख रहा है फिर इंडिया के उपर कितना असर होंगा फिर होंगा कि आगे चल के एंगा फिर अपने कोई रिलेटिव भार के देश में है विए उनका क्या होंगा अमेरिका इसमें उतर जाएंगा तो क्या हो लाइसे लोगों की इत्ते सारे सवाल है और बहुत सारा टेंशन लोगों उसको बलते हैं पोस्ट्रामेटिक स्ट्रेस दिसॉर्डर क्यों यह ट्रॉमा है और उनको लगता है कि कुछ तभी हो जाएंगा गड़वड़ी हो जाएंगी इन सेक्यूरिटी लग रही है अनिचितता स्ट्रेस आ रहा है तना वारा है लोगों को और काफी क्वाल्स उसके वज़े से बढ़ गए और वैसी जो लोग शेर मार्केट में कभी सारा पैसा शे से कम नीचे आया है और कभी बीच में 500-600 उपर चले जाता है फिर 200 नीचे आ जाएंगा तो लोगों की उसके वज़े से भी एंग्साइटी बढ़ रही है और उनको फिकर है कि क्या होंगा शेर मार्केट में और अपना पैसा खो बैठेंगे क्या माल बेचना कि खरीदना क् अग्साइटिका और डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं मेंटल एल्थ इशूज वार से बढ़ जाते हैं डिफिनेटली और इसके इसमें हमने इतना ही करना है मैं इतना ही बुलूंगा कभी रिलाक्स रहो मेडिटेशन करो और वैसा भी शेर मार्केट में ऑप्शन है मतलब वह तो ठीक है अगर अधरवाइस भी आप्शन ट्रेडिंग में जब तक आप बहुत पढ़े लिखें नहीं हो तब तक ऐसे न्यूज की ओपर टिप्स की ओपर कभी नहीं करना चाहिए तो टेक केर खुद का ख्याल रखेंग आपने परिवार का ख्याल रखो और बहुत बहुत जादा एंग्सड़ी लग रही है तो एंटी-एंग्सड़ी मेडिकेशन ले सकते हैं सेल्फ फिपनॉसिस कर सकते हैं मेडिटेशन कर सकते हैं अपना ख्याल रखिएगा क्या आप बहुत बहुमुल्य हो थैंक यू बेरी मच